Hello everyone, welcome back to my channel. I am Niharika. आज हम चैप्टर फर्स्ट की एक्सरसाइज 1.2 करेंगे क्लास एट्थ के लिए। चैप्टर नेम है रैशनल नंबर्स। हमने ये चैप्टर NCERT बुक से लिया है। फर्स्ट क्वेश्चन है represent these numbers on number line. हमें यहाँ पे एक नंबर दे रखा है सेवन अपॉन फोर इस और इस नंबर को हमसे बोला है नंबर लाइन पे रिप्रेजेंट करने के लिए। जब भी हमें कोई नंबर फ्रैक्शन में दिया होता है उसको बोलता है नंबर लाइन में रिप्रेजेंट करने के लिए, तो सबसे पहले हम न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को कंपेयर कर लेते हैं। अब यहाँ पे जो हमारा डिनोमिनेटर है वो छोटा है न्यूमरेटर से, मीन्स न्यूमरेटर बड़ा है डिनोमिनेटर से। जब कंडीशन ऐसी होती है कि डिनोमिनेटर छोटा होता है न्यूमरेटर से, तो हम, हम क्या करते हैं, डिवाइड करते हैं। फोर बाहर मतलब डिनोमिनेटर बाहर और न्यूमरेटर अंदर। अब हम इसे डिवाइड करेंगे। फोर से सेवन को हमने डिवाइड किया तो कितनी टाइम्स में होगा, वन बार में डिवाइड होगा। फोर वन ज़ा फोर, क्योंकि टू बार में तो ज़्यादा हो जाएगा, यहाँ आ गया थ्री, तो ये हमारा आ गया one whole three upon four. हमारा डिवाइड करने पे आ गया one whole three upon four. अब इसके साथ हमारा वन के साथ थ्री अपॉन फोर भी है, तो हमें इसे भी प्लॉट करना है। अब थ्री अपॉन फोर के लिए हम क्या करेंगे, वन टू थ्री और फोर वाली लाइन, ये जो टू हुआ हमारा वो यहाँ पे आ गया। तो अब हम इसे लिख लेते हैं one upon four, two upon four, three upon four. Means हमारा जो नंबर है वो कहाँ पे लाई कर रहा है, यहाँ पे कर रहा है, ये इस प्लेस पे, means three upon four. Next question करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, यहाँ पे भी हमें नंबर लाइन ही प्लॉट करनी है। इसका सेकंड पार्ट है माइनस फाइव अपॉन सिक्स। अब इसमें फिर से हम सेम वही करेंगे, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को कंपेयर कर लेंगे। अब यहाँ पे देखेंगे जो हमारा न्यूमरेटर है वो डिनोमिनेटर से छोटा है, यहाँ मतलब डिनोमिनेटर हमारा बड़ा है। इसका मतलब होता है कि नंबर कहाँ पे लाई करेगा हमारा, जीरो से वन के बीच में लाई करेगा। जब हमारा डिनोमिनेटर बड़ा है तो हमारा नंबर जीरो से वन के बीच लाई करेगा। अगर हमारा न्यूमरेटर बड़ा है तो उसको हम पहले मिक्स फ्रैक्शन में चेंज करेंगे, उसके बाद हम नंबर्स को प्लॉट करेंगे, जो हमारा होल पार्ट आएगा उसके अकॉर्डिंग।
अब यहाँ पे हमने देख लिया कि हमारा डिनोमिनेटर क्या है, वो बड़ा है, न्यूमरेटर छोटा है। तो हम अब नंबर जब भी हम इसे कंपेयर करते हैं तो हम ये माइनस की वैल्यू को छोड़ देते हैं, क्योंकि अगर हम माइनस की वैल्यू लेंगे तब तो हमारा नंबर हमेशा छोटा हो जाएगा। माइनस की वैल्यू के नंबर्स हमेशा छोटे होते हैं। अगर वो यहाँ पे सेवन भी होता और अगर हम माइनस के साथ लेते तो वो सिक्स से छोटा हो जाता है, इसलिए हम यहाँ पे माइनस की वैल्यू छोड़ देंगे अभी। अब इसको हम ड्रॉ करते हैं, इसको प्लॉट करेंगे हम। तो यहाँ पे हमारा आ गया जीरो, ये माइनस में था तो यहाँ पे हम ले लेते हैं जीरो, इसके आगे आ जाएगा वन और इस साइड में हमारी वैल्यूज आ जाएंगी माइनस की वैल्यूज और इस साइड में हमारी प्लस वाली वैल्यूज। अब हमें ड्रॉ करना है सिक्स, तो हम यहाँ पे one two three, one two three four five and this one is six. अब इसे हम लिख लेते हैं minus one upon six, minus two upon six, minus three upon six, minus four upon six, minus five upon six. और सिक्स अपॉन सिक्स करेंगे तो दोनों सिक्स कैंसिल आउट हो जाएंगे, तो इसका मतलब होता है कि वो वन वैल्यू हो जाएगी। अब ये हमने कर लिया। अब हमें ड्रॉ प्लॉट करना था माइनस फाइव अपॉन सिक्स और माइनस फाइव अपॉन सिक्स हमारा कहाँ पे आया, दिस वन। तो ये हो गया हमारा plot minus five upon six. So this is the first question. Move to next question. This one represent minus two upon eleven, minus five upon eleven and minus nine upon eleven on number line. यहाँ पे भी हमें ये नंबर्स नंबर लाइन पे प्लॉट करने हैं। तो सबसे पहले हम नंबर्स को कंपेयर करते हैं। अब यहाँ पे हम देख रहे हैं कि हमारे सारे नंबर्स में जो न्यूमरेटर है वो छोटा है, छोटा है और डिनोमिनेटर हमारा बड़ा है। ये न्यूमरेटर हमारे छोटे हैं, डिनोमिनेटर बड़े हैं। तो इनके लिए अभी मैंने अभी ऊपर क्वेश्चन में बताया है, क्या करते हैं हम, ये नंबर हमारे कहाँ लाइन करेंगे, जीरो से वन के बीच में लाई करेंगे। जहां पे माइनस वन है इसका मीन्स ये जीरो से माइनस वन के बीच में लाई करेंगे। नंबर लाइन ड्रॉ कर लेते हैं। ये हमारी नंबर लाइन ड्रॉ हो गई। यहाँ हो गया हमारा जीरो, यहाँ पे हमारी प्लस की वैल्यूज आ जाएंगी और लेफ्ट साइड में हमारी माइनस की वैल्यूज आ जाएंगी। अब हमारा नंबर ये जो डिनोमिनेटर है वो बड़ा है, न्यूमरेटर छोटा है, तो वैल्यू जीरो से माइनस वन के बीच में लाई करेंगी। यहाँ पे हमें ग्रेटेस्ट वैल्यू दे रखी है नाइन, तो हम यहाँ पे नंबर्स कहाँ तक के ड्रॉ करेंगे, यहाँ पे इलेवन है, इसका मीन्स हम एक नंबर छोटे तक का हम नंबर लाइन बना लेते हैं, मीन्स टेन तक के नंबर लाइन बनाएंगे। तो वन Two, three, four, five, six, seven, eight, nine and this one is ten. अब इस पे नंबर्स लिखते हैं, minus one upon eleven, minus two upon eleven, minus three upon eleven, eleven, minus four upon eleven, minus five upon eleven, minus six upon eleven, minus seven upon eleven, minus eight upon eleven, minus nine upon eleven and minus ten upon eleven. Eleven upon eleven हमने इसलिए नहीं लिखा क्योंकि इलेवन अपॉन इलेवन हमारा कैंसिल आउट हो जाएगा और वो वन में चेंज हो जाएगा। अब हमें यहाँ पे प्लॉट क्या क्या करना था, minus two upon eleven, this one is minus two upon eleven, minus five upon eleven, तो दिस वन हमारा minus five upon eleven and minus nine upon eleven, कहाँ है हमारा ये माइनस नाइन अपॉन इलेवन। तो ये हमारे नंबर लाइन पे तीनों नंबर प्लॉट हो गए। So this is the second question. Move to next question. Question third, write five rational numbers which are smaller than two. हमें टू से छोटे रैशनल नंबर्स लिखने हैं, फाइव रैशनल नंबर्स लिखने हैं। तो टू से छोटे कितने, कौन से रैशनल नंबर्स होंगे? One upon two, one upon three, one upon four, one upon five, one upon six. ऐसे हम कितने भी रैशनल नंबर लिख सकते हैं। वैल्यू माइनस में भी हो सकती है, जैसे माइनस का वन अपॉन टू, माइनस का वन अपॉन थ्री, आगे भी हम कितने भी ऐसे नंबर राइट कर सकते हैं। Move to the next question. Find ten rational numbers between minus two upon five and one upon two. यहाँ पे हमें दो नंबर्स दे रखे हैं, minus two upon five and one upon two. यहाँ पे हमारा डिनोमिनेटर डिफरेंट है, तो पहले हम इसे सेम कर लेंगे क्योंकि हम ऐसे तो बता नहीं सकते। यहाँ पे भी फाइव टेन चाहिए हमें, तो फाइव फाइव से मल्टीप्लाई, माइनस फोर और ये हो गया टेन, ये हो गया फाइव अपॉन टेन। अब दोनों सेम हो गए। अब इनके बीच के टेन रैशनल नंबर्स लिखने हैं, तो minus three upon ten, minus two upon ten, minus one upon ten, zero भी हो सक, जीरो होता है लेकिन जीरो रैशनल नंबर नहीं है, तो one upon ten, two upon ten, three upon ten, four upon ten, सिक्स सेवन हुए ये हमारे। हमने ऐसे देखा कि हमने डिनोमिनेटर सेम कर लिए, लेकिन हमारे इसके बाद भी बीच में हमारे टेन नंबर नहीं आए। तो इनके टेन नंबर लाने के लिए हम क्या करेंगे, टू टू से और मल्टीप्लाई कर लेंगे। ये हो जाएगा टू फाइव से टेन और नीचे ट्वेंटी, यहाँ पे माइनस एट अपॉन ट्वेंटी। ठीक है, अब हमारे नंबर हो गए माइनस एट अपॉन ट्वेंटी और टेन अपॉन ट्वेंटी। अब इनके बीच के हम टेन रैशनल नंबर्स लिख सकते हैं। लिख लेते हैं माइनस एट के बाद minus seven upon twenty, minus six upon twenty, minus five upon twenty, minus four upon twenty, minus three upon twenty, minus two upon twenty, minus one upon twenty, one upon twenty, two upon twenty, one two three four five six seven eight nine. और एक और लिख लेते हैं माइनस थ्री अपॉन ट्वेंटी। आप इसके आगे के भी नंबर्स लिख सकते हैं, कहाँ तक के, टेन अपॉन ट्वेंटी तक के, टेन अपॉन ट्वेंटी से पहले पहले मतलब नाइन अपॉन ट्वेंटी तक के। तो ये वाला हमारा इसलिए गलत हो गया क्योंकि हमारे यहाँ पे टेन नंबर्स नहीं आ रहे थे, और ये वाला हमारा सही हो गया, तो आंसर हो गया this one. Next question, find five rational number between them. जैसे अभी हमने ये वाले क्वेश्चन किए वैसे हमें बिल्कुल नेक्स्ट वाला क्वेश्चन करना है। पहले इन दोनों के बीच के नंबर्स देख लेते हैं, डिनोमिनेटर डिफरेंट है तो डिनोमिनेटर सेम करेंगे। ये है और ये है, यहाँ फाइव है यहाँ थ्री है, तो यहाँ फाइव से मल्टीप्लाई कर लेते हैं, तो ये हो गया हमारा टेन अपॉन फिफ्टीन। यहाँ फाइव था तो हम यहाँ पे थ्री से मल्टीप्लाई कर लेंगे, तो हमारा हो जाएगा ट्वेल्व अपॉन फिफ्टीन। अब इसके बीच के हमें फाइव रैशनल नंबर्स लिखने हैं, लिख लेते हैं। अभी हम देख रहे हैं हमारे यहाँ पे आया है टेन अपॉन फिफ्टीन, यहाँ है ट्वेल्व अपॉन फिफ्टीन, तो भी ये हमारे इनके बीच के हमें सिर्फ टू ही नंबर मिलेंगे। इसके बीच का हमें सिर्फ एक ही नंबर मिला, कौन सा, इलेवन अपॉन फिफ्टीन। हमें तो फाइव चाहिए, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, फिर से टू टू से मल्टीप्लाई कर लेते हैं। इसको मल्टीप्लाई किया तो ये आ गया ट्वेंटी फोर अपॉन थर्टी, इसको मल्टीप्लाई किया तो हमारा आ गया ट्वेंटी अपॉन थर्टी। अभी इसके बाद में भी देख रहे हैं हम तो कितने हैं, यहाँ पे टू से मल्टीप्लाई करने के बाद भी हमारा ये ट्वेंटी और यहाँ पे ट्वेंटी फोर, तो इनके बीच के भी नंबर्स अभी कम है, तो इनमें और मल्टीप्लाई कर लेते हैं हम। किसी मल्टीप्लाई किया तो हमारा आ गया ट्वेंटी अपॉन थर्टी।
अभी इसके बाद में भी देख रहे हैं हम तो कितने हैं, यहाँ पे टू से मल्टीप्लाई करने के बाद भी हमारा ये ट्वेंटी और यहाँ पे ट्वेंटी फोर, तो इनके बीच के भी नंबर्स अभी कम है, तो इनमें और मल्टीप्लाई कर लेते हैं हम किसी नंबर से। इस बार हम इसकी मल्टीप्लाई करते हैं थ्री से, you get sixty upon ninety, और इसकी हमने मल्टीप्लाई करी ट्वेंटी फोर की थ्री से, तो ट्वेंटी अपॉन थर्टी की हमने थ्री से मल्टीप्लाई करी तो हमारा आ गया सेवेंटी टू अपॉन नाइन्टी। अब इसके बीच के हम फाइव नंबर्स लिख सकते हैं, तो कौन कौन से हो जाएंगे, sixty one upon ninety, sixty two upon ninety, sixty three upon ninety, sixty four upon ninety, sixty five upon ninety. या फिर हम इसके आगे के नंबर्स भी लिख सकते हैं, सेवेंटी टू से पहले पहले के नंबर्स। यहाँ पे मैंने आपको हर एक नंबर से मल्टीप्लाई करके दिखाया जिससे आपको इजीली समझ में आ जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं हम। अगर आप ये समझ चुके होंगे तो आप अपने आप से खुद भी बिना जैसे यहाँ पे हमने टू से मल्टीप्लाई करके चेक किया, आप उसको स्किप करके हम डायरेक्ट थ्री से मल्टीप्लाई करके देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, minus three upon two and five upon three के बीच के नंबर्स देखने हैं हमें, फाइव लिखने हैं। अब इसकी हम मल्टीप्लाई कर लेते हैं, माइनस थ्री की मल्टीप्लाई थ्री अपॉन टू की मल्टीप्लाई, पहले डिनोमिनेटर सेम करना है तो थ्री से करेंगे, minus nine upon six, next five upon three की मल्टीप्लाई टू से करी हमने तो ten upon six, minus nine upon six और टेन अपॉन सिक्स, इसके बीच में फाइव नंबर्स तो आ ही जाएंगे, तो हम इन्हें डायरेक्ट लिख लेंगे, minus eight upon six, minus seven upon six, minus six upon six, minus five upon six, minus four upon six. ये हो गया। अगर इसके बाद भी हम नंबर्स लिख सकते हैं फाइव अपॉन थ्री के पहले पहले के नंबर, मतलब four upon three, four upon ten upon six के पहले पहले के नंबर, मीन्स नाइन अपॉन सिक्स तक के नंबर हम यहाँ पे भी राइट कर सकते हैं ऐड में भी। Move to the next question. One upon four and one upon two के बीच के नंबर्स लिखने हैं हमें, फाइव नंबर्स। पहले हम डिनोमिनेटर सेम कर लेंगे। जब हमने डिनोमिनेटर सेम किया तो वन अपॉन फोर और ये वन अपॉन टू लिख लेते हैं। डिनोमिनेटर सेम करने के लिए यहाँ पे तो फोर ऑलरेडी है तो वन वन से मल्टीप्लाई कर देंगे, यहाँ पे टू है तो क्या करेंगे, इसे चेंज कर लेंगे। ये आ गया हमारा टू अपॉन फोर, यहाँ आ गया हमारा वन अपॉन फोर। अब ये वन अपॉन फोर और टू अपॉन फोर के बीच में तो कोई भी नंबर नहीं है। इन नंबर्स को बढ़ाने के लिए, क्योंकि हमें फाइव नंबर्स चाहिए, तो हम क्या करेंगे, यहाँ मल्टीप्लाई कर लेते हैं हम फाइव से और यहाँ पे भी मल्टीप्लाई कर लेते हैं फाइव से। ये हो गया फाइव अपॉन ट्वेंटी, यहाँ पे हमने किया तो ये हो गया हमारा टेन अपॉन ट्वेंटी। अब देखिए फाइव और टेन के बीच में फाइव नंबर्स आ जाएंगे, नहीं आ रहे हैं तो हम इसे और मल्टीप्लाई कर लेंगे। यहाँ हमने टू से मल्टीप्लाई करी और यहाँ पे भी हमने टू से मल्टीप्लाई कर लिया, फिर यह आ गया ten upon twenty, ten upon forty, यहाँ पे किया हमने तो आ गया ट्वेंटी अपॉन फोर्टी। अब टेन और ट्वेंटी इनके बीच में तो हमें फाइव नंबर मिल ही जाएंगे, तो हम कैसे लिख लेंगे, इलेवन अपॉन फोर्टी। नंबर्स हमारे क्या क्या हो जाएंगे, twelve upon forty, thirteen upon forty, fifteen upon forty, sixteen upon forty. आगे भी नंबर लिख सकते हैं अभी seventeen upon forty, eighteen upon forty, nineteen upon forty. हमें ट्वेंटी अपॉन फोर्टी के बीच का नंबर पूछा था। तो इस तरह से हम अपने नंबर्स को इंक्रीज कर सकते हैं अगर हमें उनके नंबर फाइंड नहीं हो पा रहे, मतलब उनके बीच के नंबर अगर हमें नहीं मिल रहे हैं तो हम इस तरह से उनकी मल्टीप्लाई करके नंबर्स बढ़ा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Write five rational numbers greater than minus two. Minus two से पांच ग्रेटर नंबर लिखने हैं, रैशनल नंबर्स होने चाहिए। यहाँ पे हमारा माइनस टू है तो यहाँ पे एक हमारा, यहाँ पे हमारा माइनस टू है, इसका हमें एक एडवांटेज है कि हमारे जितने भी पॉजिटिव नंबर होंगे वो माइनस टू से बड़े होंगे। तो हम इसे ऐसे भी लिख सकते हैं, माइनस टू से बड़ा minus one, zero, one, two, three, four और आगे भी आगे और भी नंबर। और अगर इसे हम रैशनल नंबर की तरह मीन्स फ्रैक्शन में लिखना चाहें तो भी हम इसे ऐसे लिख सकते हैं, minus two upon one, one upon two, minus one upon four, minus ये five, one upon five, one upon six and so on. तो ये नंबर्स हो गए माइनस टू से बड़े। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, find ten rational numbers between three upon five and three upon four. हमें टेन रैशनल नंबर्स बताने हैं इन दोनों नंबर के बीच के। पहले इनको डिनोमिनेटर डिफरेंट है तो हम डिनोमिनेटर सेम कर लेते हैं।
यहाँ पे हमने फोर से मल्टीप्लाई कर दी और यहाँ पे हम फाइव से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारा क्या हो गया, डिनोमिनेटर सेम हो जाएगा। थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व और ट्वेंटी, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन अपॉन ट्वेंटी। अब यहाँ पे हमें दो नंबर्स मिल गए, ट्वेल्व अपॉन ट्वेंटी और फिफ्टीन अपॉन ट्वेंटी। लेकिन अभी हमें ये दिख रहा है कि यहाँ पे हमें टेन नंबर्स पूछे हैं, जो अगर इन दोनों के नंबर्स के बीच के हम नंबर देखेंगे तो हमें टू नंबर ही मिलेंगे, थर्टीन और फोर्टीन। इसलिए हमें तो टेन नंबर चाहिए, तो हम क्या करेंगे, इसकी हम मल्टीप्लाई करेंगे किसी ऐसे नंबर से जिसके में, जिसके बीच में हमें टेन नंबर्स मिल जाएं। अगर हम टू से मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो ऊपर आ जाएगा ट्वेंटी फोर और यहाँ टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो ऊपर आ जाएगा थर्टी। ट्वेंटी फोर और थर्टी के बीच में भी हमारे टेन नंबर्स नहीं होते, तो हम क्या करेंगे, थ्री से मल्टीप्लाई करके देख लेते हैं। अगर हम थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे यहाँ आएगा हमारा थर्टी सिक्स और यहाँ पे अगर हम थ्री से मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो आ जाएगा फोर्टी फाइव, जिनके बीच में हमें क्या मिलेंगे, थ्री नंबर्स मिल जाएंगे। तो हमने क्या किया, थ्री से ऊपर और नीचे दोनों में मल्टीप्लाई कर लिया। यहाँ हो गया हमारा थर्टी सिक्स अपॉन सिक्सटी और यहाँ पे आ गया हमारा फोर्टी फाइव अपॉन सिक्सटी। अब इनके बीच में तो हमें टेन नंबर्स मिल जाएंगे, तो इनके बीच के नंबर्स लिख लेते हैं। Thirty seven upon sixty, thirty eight upon sixty, thirty nine upon sixty, forty upon sixty, forty one upon sixty, forty two upon sixty, forty three upon sixty, forty four upon sixty. अभी यहाँ पे क्या है, हमारे ये नंबर्स कितने हुए, एटी नंबर्स हुए। इसके बाद हम नंबर्स नहीं लिख सकते, तो हम इसको क्या करेंगे, एक बार और चेंज करके हम नीचे दोबारा से लिख लेते हैं। फोर से मल्टीप्लाई ऊपर और फोर से मल्टीप्लाई ही नीचे। फोर सिक्स ट्वेंटी फोर, मल्टीप्लाई करने पे हमारा ये नंबर आ गया four forty four upon one twenty और one eighty upon one twenty. अब इसके बीच के तो हमें नंबर्स मिल ही जाएंगे टेन नंबर्स। अब इनके बीच के नंबर नीचे राइट कर लेते हैं। इसका मतलब है हमारा, अगर हमने फोर से मल्टीप्लाई करी थी तो हमारा आंसर सही नहीं था। अब ये वाला कर लेते हैं, one forty five upon two twenty, one forty six upon two twenty, two forty, one forty seven upon two forty, one forty eight upon two forty, one Forty nine upon two forty, one fifty upon two forty, one fifty one upon two forty, one fifty two upon two forty. कितने हो गए? One two three four five six seven eight, one fifty three upon two forty, one fifty four upon two forty. ये हो गए हमारे टेन नंबर्स। हम इसके आगे और अगर नंबर पूछें तो और भी लिख सकते हैं कहाँ तक, वन एटी के पहले पहले के नंबर, मतलब one seventy nine upon two forty तक। हम इसके आगे और अगर नंबर पूछें तो और भी लिख सकते हैं कहाँ तक, वन एटी के पहले पहले के नंबर, मतलब one seventy nine upon two forty तक।